वेल्कम तो यॉरॉण क्लासेश डिप्यां क्लासेश तो चलिए आज मैं एक नया टॉपिक लेका हुँ जो कि आपका हुआ इसे इसे जाए पॉइंट आप इस्टिमेट कितना होता है तो चलिए हम लोग देखते हैं इस्टिमेशन का पूरा शॉर्ट रिवीजन पूरा उसका मेथर्ड पार्ट और आथ और होता क्या है उसके बारे में देखते हैं चलिए agreement क你在 और क्तितने टाइप को थे तो तबिए आफ़े इस्टिमेट को था एक अधिया इस्टिमेट आपको थे आपको सबूस्चरानल एस्टिमेट हम शहते हुआ सबर्वे मत राइप औरिए अधिश्म comply एप्रॉक्स एप्रॉक्सिमेट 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 में क्या होता है एप्रॉक्सिमेट में डिटेल नहीं चाहिए क्या होता है प्रॉक्षीमेट में किप्लू डीरल नौलेज दो डीरल आ का रॉय है ओर इसको कौन कहराता कोन है एड बाई आप्रॉक्षीमेट विए USbstेटिव अपरुब ये किसकodelी आपको रहा हता है किसके द्वार होता है एड्मिनिस के द्वारा किसको किया जाता है तो एट्मिंस्ट्रेटिव एप्रॉबल के द्वारा किया जाता है और डिटील कि चाहिए कि इसमें सब्सक्राइब कर रहा है कि यह इसWowको उन्मट में तो चलिए देखते कि अप्रोक्सिमेट कितने टाप को तो डिटेल इस्टिमेट कितने कर अप्रोक्सिमेट इस्टिमेट चाहिए पहला होगी आपका कि अब चैने एक इस्टिमेट रेतर चैने टापकी अलगे तो अब कर देक्ट आपका यहां को तो फुर्सट है आपका प्लिंत है अइड लेंट एडिया कि लिंध अंजी आ अपका आपका इसमें प्लेट अरिया में आया को इसमें आ फॉर्मॉला बनता था वह प्लेंट एरिया इंटू यूनित रेट कि टेना यूनिट रेट उसका स्क्वार विट्रां कितना युनिट्रेट होगा, किसका तो ने रिया है, हम क्या करेंगे समय, स्क्वार्ण एंट्रां च्रूंथ वो मिट्वाइब कितना इसका रहा रहे हां यूनित्रेट तहाẫn यूनित्रेट उद्व पिए इसमें में प्लीड थेरहायल हैं तो यूनिट रेट लेंट थेरेंट टूू रेट किसमें करेंगे इन इसक्वाइर में कितना है इसका स्क्वाइर के साब एसका यूनिट रिट निकालते और आपका क्यूबिकल कंटेंड में का होता है कि इसका वॉल्यूम इंटू उसका जो रेट होगा इसका जो वॉल्यूम निकलेगा क्यूबिकल का और उसका यूनिट रेट से मल्टिप्लाइ करेंगे तो मेरा क्या निकल जाया क्यूबिकल में निकल जाएगा वॉल्यूम गूल्यूम , इन्टू यूनिट रेट क्या रेट है किस चीज का आइटम का , पता चले लेगा उसमें , थाड है तिपिकल बे मेथर्ट टिपकल बेटर्ट में वेह का होता है कि तीप कल बेटर्ट में होता है कि कितना नंबर ओफी स्पैन है और span का क्या rate है उसको जो multiply करेंगे तो आपका typical method मिल जाएगा तो क्या है कि number of span into unit rate of span क्या उसका unit rate है और जो third है आपका जो आपका fourth है sorry फोर्थ है वो है जो fourth है unit rate और क्या उसको बोलते हैं running method इसमें क्या होता है इसको जो हम design करते हैं जो इसके estimates जो निकालते हैं वो कैसा निकालते हैं कि पर बेड पर बेंच पर पर बेडरूम के साब से क्या करते हैं हम लोग इसका unit find out करते हैं तो first of all इसमें क्या करते हैं कि number of number of be a number of number of unit into rate of per bed से मल्टिप्लाइ करेंगे तो क्या निकल जागा मेरा यह वो और यह टीप्लाइब करेंगे तो निकल जागा मेरा यह यह टीप्ट में निकल जागा देखते हैं डिटेल्स इस्टिमेट क्या होता है बिले इस्टिमेट में कि जो भी आपका का estimate है वो 5% से ज्यादा नहीं होना चाहिए 5% से ज्यादा नहीं होना चाहिए फ्यां फाइफ इस्टीमेट दस नौट एकसिड मोर्दन 5% 5% से ज्यादा नहीं होना चाहिए और सकेंट्स हो मुझ क्या है when i supplementary कि सब्त》 ऍप्लिमेंटरी कि सप्लिमेंटरी सटी मैट स्टी मेट सप्लीमेंटरी स稍टोरिमेंटरी टिमें सब्सक्रequal इसमें क्यों होता है कि आपका जो भी ऊरिज लिशनल कुछ है उसमें क्या आप अडिशनल जो अडिशनल जो आइटम वर करेंगे इडिशनल जो आड करेंगे उसको खो वलेंगे श Work प्रवय डिपना रहा ह्युश्वर द्सक्राइब उसको खुवे Tabii करना पदेगा वियुक्त करना पदेगा उसको थे यह को नाहिएगे सब्ली मेंटरिस्टिमंद इसमें क्या बोल एके एडिशनल एडेशन इंडर औरीजनल इस्तिवन तुम्यारेकर्ट में हमको अड करना पड़ेगा तो मेरा खैनिखाइब आपका supplementary estimate बन जागा supplementary estimate जो 3rd है वो क्या है revise और supplementary revise और revise and supplementary इसमें क्या होता है कि जब मेरा estimate बनता है तो उसके क्या होता है कि उसमें अचानक जब changing करना पड़ता है कि इसमें तो original estimate में जब हम कुछ चाहिए है अचानक estimate और उसका design में चेंज करना पड़ता है तो हम किसका utilize करते है कौन सा method apply करते हैं तो हम लोग वो अप्लाइ करते हैं वह होता है मेरा वह revise and supplementary estimate जब हम क्या कर सकते हैं design change करना रहता है design change design change and estimate design change simple design change लिख सकते हैं और एक और होता है मेरा annual repairing annual repair annual repair annual repair estimate क्या होता है कि annual repair estimate में होता है कि जो भी हम में repairing करते हैं जैसे कि road work फिन बिल्डिंग का फिन होस्पिटल का repairing जो करते हैं paint यह सब किसमें आजाएगा कि annual repairing में जिसका हम लोग जो हम लोग estimate लेते हैं annual repair के लिए hop one से हम डेट से 2% तक हम इसका लेते हैं इसका तो प्रोजेक को को करते हैं हम इसका डेट से 2% क्या लेते है और एक पीरिंग इस्ट्याइट लेते हैं इसमें आ जाएगा आपका के maon edan रोड बिल्डिंग एक्सेक्ट राइस में आ जाएगा तो आपको वीडियो पसंद है तो लाइक से सब्सक्राइब किया तब तक के लिए जहिंद